तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग और स्वागत है आप लोगों का Literary Synopsis YouTube channel में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक एंशियंट sanskrit play को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है The Little Clay Cart. और यार आपको इस वीडियो का नोट्स भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो प्ले है ना The Little Clay Cart, इसको लिखने वाले शख्स का नाम है Shudraka और इस प्ले की सेटिंग रखी गई है उज्जैनी नाम के प्लेस में। और सूत्रों से पता चला है कि इस प्ले को फिफ्थ सेंचुरी बीसी में लिखा गया था। तो यार जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक sanskrit play है, तो इसका जो ओरिजिनल नाम है ना वो है Mrichchhakatika, लेकिन बाद में कुछ राइटर्स ने इसे इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर दिया था। तो ये तीन प्रोमिनेंट राइटर्स थे जिन्होंने इस sanskrit play को इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया था। तो फर्स्ट हैं हॉरेस हाइमन विल्सन, तो इन्होंने इस प्ले को 1826 में ट्रांसलेट किया था और इसका टाइटल रखे थे the toy cart. फिर सेकेंड है आर्थर विलियम राइडर, तो इन्होंने इस प्ले को 1905 में ट्रांसलेट किया था और इसका टाइटल रखे थे The Little Clay Cart. And third है आर्थर साइमंस, तो इन्होंने इस प्ले को 1919 में ट्रांसलेट किया था और इसका टाइटल रखे थे the toy cart. तो यार इस प्ले को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ। तो दोस्तों, जो sanskrit play होता था ना, वो एक प्रोलॉग से स्टार्ट होता था, जिसे हिंदी में प्रस्तावना भी कहा जाता है। और प्ले के स्टार्टिंग में एक प्रेयर करवाया जाता था जिसे नंदी कहा जाता है, और फिर एक प्रेयर प्ले के लास्ट में भी करवाया जाता था जिसे भरत वाक्य कहा जाता है। अब यार जो एंशियंट sanskrit play होता था ना, उसमें कभी भी हीरो मरता नहीं था और वो हमेशा हैप्पी तरीके से ही एंड होता था। तो यार I think इतना इन्फॉर्मेशन काफ़ी है इस प्ले को समझने के लिए। तो चलिए अब इस प्ले को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। तो फर्स्ट कैरेक्टर है एक पुअर ब्राह्मण जिसका नाम है चारुदत्त, जो कि इस प्ले का प्रोटागोनिस्ट है और ये एक बहुत ही अच्छा इंसान है। अब यार एक ज़माने में ये बहुत ही अमीर हुआ करता था, लेकिन इसने गरीबों की इतनी मदद कर दी कि बेचारा खुद ही गरीब हो गया। अब इसकी एक बीवी है जिसका नाम है धूता और इसका एक छोटा सा बेटा भी है जिसका नाम है रोहसेना। और इस चारुदत्त के घर में एक मेड सर्वेंट काम करती थी जिसका नाम है रधानिका। और चारुदत्त का एक दोस्त भी है जिसका नाम है मैत्रिया। और यार इस प्ले की हीरोइन का नाम है बसंत सेना। और ये पूरा प्ले चारुदत्त और बसंत सेना के लव स्टोरी पर बेस्ड है। अब आप लोग सोचोगे कि चारुदत्त तो पहले से ही शादीशुदा है, तो इसका लव स्टोरी कैसा? लेकिन यार पहले के ज़माने में ऐसा ही होता था। पहले की बीवी लोग बेचारी शरीफ होती थी। अगर आजकल कोई पति ऐसा करे तो उसकी बीवी तो उसको जिंदा जला देगी। अब दोस्तों, ये जो बसंत सेना है ना, इसके घर में भी एक मेड सर्वेंट काम करती थी जिसका नाम है मदानिका।
और इस प्ले में एक विलेन भी है जिसका नाम है सकारा। अब यार प्ले के स्टार्टिंग में ही जो सकारा है वो बसंत सेना का पीछा करते रहता है, क्योंकि ये बसंत सेना को ज़बरदस्ती हासिल करना चाहता था। और जो बसंत सेना है वो सड़क पर भागते रहती है और ये भागते भागते जाकर चारुदत्त के घर में छुप जाती है। अब जो सकारा था ना दोस्तों, वो भी अपने दो फॉलोवर्स के साथ चारुदत्त के घर में आ जाता है। अब चारुदत्त के घर में एकदम अंधेरा था और जो इसकी मेड सर्वेंट थी रधानिका, वो घर में ही खड़ी थी। तो सकारा को लगता है कि शायद वो बसंत सेना खड़ी है और वो उस पर अटैक कर देता है। अब ये देखकर चारुदत्त के दोस्त मैत्रिया को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो सकारा को एक वुडन स्टिक से मार करके भगा देता है। अब जो बसंत सेना थी वो भी अंधेरे में ही खड़ी थी, तो चारुदत्त को भी लगता है कि शायद वो उसकी मेड सर्वेंट खड़ी है और वो उसको बोलते हैं कि जाकर रोहसेना को गर्म कपड़े पहना दो, लेकिन वो चारुदत्त का काम नहीं करती है, क्योंकि एक्चुअली में तो वो बसंत सेना थी ना दोस्तों। तो अब चारुदत्त को भी लगता है कि गजब बेइज्जती है, मतलब कि अब हम गरीब हो गए हैं तो अब मेरी नौकरानी भी मेरा बात नहीं मानती है। लेकिन जब चारुदत्त को पता चलता है कि वो बसंत सेना थी तो वो उससे माफ़ी मांगते हैं। अब यार यहाँ पर होता क्या है कि बसंत सेना और चारुदत्त को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। अब बसंत सेना सोचती है कि प्यार तो हो गया, लेकिन अब हम दोबारा इससे मिलेंगे कैसे, क्योंकि यार मिलने के लिए कोई बहाना तो चाहिए ना। तो अब बसंत सेना क्या करती है कि वो अपनी सारी ज्वेलरी खोल करके चारुदत्त को दे देती है और बोलती है कि इतनी रात को ज्वेलरी पहन करके जाना सेफ नहीं होगा, तो अभी आप इसे रखिए, मैं इसे बाद में ले जाऊंगी। और जो चारुदत्त है वो बसंत सेना को छोड़ने के लिए उसके घर तक जाता है और अगले दिन भी बसंत सेना चारुदत्त के ख्यालों में ही खोई रहती है। और जो उसकी मेड सर्वेंट थी मदानिका, वो भी बोलती है, अच्छा मालकिन लगता है प्यार हो गया है आपको किसी से, कहीं चारुदत्त से तो प्यार नहीं हो गया आपको? तो बसंत सेना भी बोलती है कि हाँ लगता है मुझे चारुदत्त से प्यार हो गया है। अब दोस्तों इसके बाद क्या होता है कि कुछ गैम्बलर्स जुआ खेल रहे होते हैं, तो उनमें से एक गैम्बलर जुए में हार जाता है और सभी लोग उसको अपना गुलाम बनाने लगते हैं और वो बेचारा भागते भागते आकर के बसंत सेना के घर में छुप जाता है। और दोस्तों ये जो गैम्बलर है ना, ये बसंत सेना के सामने चारुदत्त का बहुत तारीफ करता है, बोलता है मैं तो चारुदत्त को जानता हूँ, वो बहुत अच्छे इंसान है, ऐसे वैसे बहुत कुछ बोलता है। तो बेचारी बसंत सेना भी खुश हो जाती है कि वाह ये तो मेरे लवर का तारीफ कर रहा है। और बसंत सेना इस गैम्बलर को उन लोगों से बचा लेती है। हालांकि आगे चल के ये गैम्बलर एक भिक्षु बन जाता है। अब दोस्तों इसके बाद क्या होता है कि जब रात में चारुदत्त सो रहा होता है तभी एक सर्विलका नाम का चोर उसके घर में आता है और जो ज्वेलरी बसंत सेना ने चारुदत्त के घर में रखा था वो चोर उसे चुरा कर ले जाता है। अब जब चारुदत्त को पता चलता है कि बसंत सेना का ज्वेलरी चोरी हो गया है तो उसे बहुत बुरा लगता है। और जो चारुदत्त की बीवी थी ना दोस्तों, वो अपना नेकलेस निकाल करके चारुदत्त को देती है और बोलती है कि बसंत सेना को उन गहनों के बदले ये नेकलेस दे आइए। अब यार ये जो चोर है ना सर्विलक्का, ये बसंत सेना की मेड सर्वेंट मदानिका से प्यार करता है। अब क्योंकि मदानिका एक तरह से गुलाम थी बसंत सेना के घर में, और बसंत सेना उसे तभी छोड़ती जब उसे कोई धन दौलत देता। तो सर्विलका जो है ना दोस्तों, वो अपनी लवर को फ्री करवाने के लिए चोरी किया था। भगवान करे ऐसा लवर सारी लड़कियों को मिले। खैर बसंत सेना सर्विलका से वो ज्वेलरी ले लेती है और मदानिका को फ्री कर देती है। अब जो चारुदत्त है ना दोस्तों, वो भी अपनी बीवी का नेकलेस बसंत सेना के घर में भेजवा देता है। तो अब बसंत सेना डिसाइड करती है कि वो खुद चारुदत्त से मिलने जाएगी। अब यार वो चारुदत्त से मिलने के लिए जाती है और रास्ते में बहुत बारिश होता है और वो पूरी भीग जाती है। और फिर वो चारुदत्त के घर पहुंचते ही सबसे पहले अपने कपड़े चेंज करती है और वो चारुदत्त को बताती है कि वो सर्विलक्का आपके घर से ज्वेलरी चोरी करके ले गया था और उसने मुझे वो ज्वेलरी दे दी है। ये बात सुन करके चारुदत्त भी हैरान हो जाता है। अब यार इसके बाद क्या होता है कि जो चारुदत्त का बेटा है ना रोहसेना, वो किसी कारण से रोते रहता है। तो बसंत सेना उसके रोने का कारण पूछती है। तो जो रधानिका थी ना चारुदत्त की मेड सर्वेंट, वो बोलती है कि रोहसेना गोल्डन कार्ट के लिए रो रहा है क्योंकि पड़ोस में एक बच्चा है उसके पास गोल्ड का कार्ट है और रोहसेना के पास मिट्टी का कार्ट है और इसीलिए अब इसे भी गोल्डन कार्ट चाहिए। तो ये देखकर बसंत सेना को उस बच्चे पर दया आ जाता है और वो बोलती है, अले मेरा बच्चा, ये लो मेरे सारे गहने, इससे तुम अपना गोल्डन कार्ट बनवा लेना। और यहीं से जो टाइटल है ना दोस्तों, the little clay cart, वो इस प्ले को दिया गया है। अब दोस्तों इसके बाद क्या होता है कि चारुदत्त जो है वो बसंत सेना को एक ओल्ड गार्डन में मिलने के लिए बुलाता है और चारुदत्त अपना रथ भेजता है बसंत सेना को लाने के लिए। अब चारुदत्त के रथ का जो ड्राइवर है उसका नाम है वृद्धमानका। तो ये बसंत सेना को लाने के लिए चारुदत्त के घर जाता है, क्योंकि यार बसंत सेना तो अभी चारुदत्त के घर में ही थी ना। लेकिन होता क्या है कि जो रथ का ड्राइवर था वृद्धमानका, वो रथ में तकिया रखने के लिए भूल गया था और वो तकिया लेने के लिए घर के अंदर चला जाता है। और इतने देर में ही क्या होता है कि एक जेल से भागा हुआ कैदी अपने हथकड़ियों के साथ आकर इसके रथ में बैठ जाता है। अब जब वो ड्राइवर तकिया लेकर आता है तो हथकड़ियों का आवाज़ सुनकर उसको लगता है कि शायद बसंत सेना रथ में बैठ चुकी है और वो बिना रथ के अंदर देखे रथ को लेकर चला जाता है। अब यार इस प्ले में यहाँ पर एक ट्विस्ट होता है। तो होता यह है कि जहाँ पर चारुदत्त का रथ खड़ा था, जस्ट वहीं पर सकारा का रथ भी खड़ा था। तो बसंत सेना क्या करती है कि वो गलती से जाकर सकारा के रथ में बैठ जाती है और बेचारी पहुंच जाती है इस प्ले के विलेन सकारा के पास। अब यार जो सकारा है ना, वो बसंत सेना को देखकर खुश हो जाता है और उसे लगता है कि शायद बसंत सेना अपनी मर्जी से उसके पास आई है।
और जो सकारा है वो क्या करता है कि वो अपने घुटने पर बैठकर बसंत सेना को प्रपोज करता है। और तभी जो बसंत सेना थी वो अपने पैरों से सकारा के सर पर मारती है और उसके प्रपोजल को ठुकरा देती है। और सकारा को बसंत सेना के इस बिहेवियर से बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। और तभी सकारा का एक फॉलोवर आता है और सकारा को बोलता है कि बसंत सेना तो अपने लवर चारुदत्त से मिलने जा रही थी, लेकिन गलती से रथ चेंज होने के कारण ये आपके पास पहुंच गई। और ये बात सुनकर सकारा को और भी ज़्यादा गुस्सा आता है और वो बसंत सेना को मारने का फैसला करता है। एंड फिर वो अपने दोनों फॉलोवर्स को बोलता है कि बसंत सेना को मार दो, लेकिन वो दोनों फॉलोवर्स बसंत सेना को मारने से इनकार कर देते हैं। और फिर सकारा डिसाइड करता है कि वो खुद ही बसंत सेना को मारेगा और वो बसंत सेना को गला दबा करके मारने का कोशिश करता है, जिसके कारण जो बसंत सेना थी वो बेहोश होकर ज़मीन पर गिर जाती है। और सकारा को लगता है कि बसंत सेना मर चुकी है और वो बसंत सेना के बॉडी को बहुत सारे पत्तों से ढक देता है और वहाँ से चला जाता है। और यार तभी वहाँ से एक बुद्धिस्ट पास होते रहता है और वो बसंत सेना को ज़मीन पर पड़ा हुआ देखता है और उसके ऊपर से उन पत्तों को हटाता है। तो दोस्तों ये जो बुद्धिस्ट है ना, ये बसंत सेना को पहचान लेता है। तो यार कुछ देर पहले मैंने आपको एक गैम्बलर के बारे में बताया था ना, जिसको कि बसंत सेना ने बचाया था और जिसने बसंत सेना के सामने चारुदत्त का बहुत तारीफ किया था, तो ये वही आदमी है। अब यार थोड़ी देर के बाद बसंत सेना को होश आता है और वो पानी मांगती है, तो वो बुद्धिस्ट बसंत सेना को पानी लाकर देता है और उसे एक सेफ जगह पर ले जाता है। अब दोस्तों इसके बाद इस प्ले में बहुत ज़्यादा सस्पेंस है। तो यार जो सकारा है ना, वो तो मन ही मन सोच रहा है कि उसने बसंत सेना को मार दिया है, लेकिन बसंत सेना तो अभी जिंदा है। अब सकारा जो है वो अपने दोनों फॉलोवर्स को बोलता है कि तुम लोग बसंत सेना को मारने का इल्ज़ाम अपने सर पर ले लो और इसके बदले मैं तुम्हें बहुत सारा धन दौलत दूंगा। लेकिन वो दोनों फॉलोवर्स ऐसा करने से मना कर देते हैं और उनमें से एक तो सकारा को छोड़कर ही भाग जाता है और दूसरे फॉलोवर को सकारा बंदी बना लेता है। और ये बेचारा सोच में पड़ जाता है कि अब इस क्राइम से कैसे बचा जाए। तो फिर ये प्लान बनाता है कि क्यों न इस क्राइम में चारुदत्त को फंसा दिया जाए और ये कोर्ट में जाकर चारुदत्त के अगेंस्ट केस फाइल कर देता है कि चारुदत्त ने प्रॉपर्टी के लिए बसंत सेना को मार दिया। लेकिन यार जो वहाँ के लोग थे ना, वो चारुदत्त पर बहुत ज़्यादा विश्वास करते थे और उन्हें पता था कि चारुदत्त ऐसा घटिया काम कभी नहीं कर सकता है। लेकिन जो सकारा है वो चारुदत्त के अगेंस्ट एक दो विटनेस लाकर खड़ा कर देता है और जो वहाँ का राजा था पालका, वो बिना कोई प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन के चारुदत्त को मौत का सज़ा सुना देता है। अब यार चारुदत्त को मारने के लिए ले जाया जा रहा था और इसके साथ दो चंडाल्स भी थे जिसके हाथों में तलवार था। और वहीं दूसरे तरफ जो सकारा था वो मन ही मन खुश हो रहा था कि बसंत सेना तो मर गई और अब चारुदत्त भी मरने वाला है। अब चारुदत्त जो है वो मरने से पहले अपना अंतिम इच्छा बताता है कि मुझे अपने बेटे से मिलना है और फिर वो अपने बेटे से और अपने दोस्त मैत्रिया से मिलता है। और जो चारुदत्त की वाइफ थी वो पहले से ही ठान ली थी कि अगर मेरे पति को कुछ हुआ तो मैं भी सुसाइड करके जान दे दूंगी। अब यार पूरे गांव के लोग चारुदत्त को लास्ट बार देखने के लिए आते हैं और उसके बाद फिर चारुदत्त को मारने के लिए ले जाया जाता है। और तभी बसंत सेना को खबर मिलता है कि चारुदत्त को मारने के लिए ले जाया गया है, क्योंकि चारुदत्त ने बसंत सेना को मारा है और इसी क्राइम के लिए उसे मौत का सज़ा मिला है। और ये बात सुनकर बसंत सेना एकदम चौंक जाती है और वो भागते भागते चारुदत्त के पास जाती है उसका जान बचाने के लिए। अब वहाँ पर चारुदत्त को मारने के लिए पूरा तैयारी हो चुका था और चंडाल्स उसे मारने ही वाले थे। और जस्ट उसी वक्त बसंत सेना वहाँ पर पहुँच जाती है और वो जाकर चारुदत्त से लिपट कर रोने लगती है। और यार जो चारुदत्त है वो मौत के मुंह से बच जाता है और दोनों लवर्स एक दूसरे से मिल जाते हैं। और जो सकारा है उसको इस क्राइम के लिए जेल भेज दिया जाता है। और जो यहाँ का राजा है पालका, उसको एक आर्यका नाम का आदमी मार देता है। अब दोस्तों ये आर्यका वही जेल से भागा हुआ कैदी है जो कि चारुदत्त के रथ में जाकर छुपा था और ये पालका को मारकर खुद वहाँ का राजा बन जाता है। और यार जो चारुदत्त है वो अपनी बीवी को भी बचाता है क्योंकि वो भी सुसाइड करने वाली थी। और दोस्तों इस प्ले के एंड में जो चारुदत्त है वो अपने पूरे फैमिली के साथ मिल जाता है और जो बसंत सेना थी वो भी इसकी दूसरी बीवी बन जाती है और ये प्ले हैप्पी एंडिंग के साथ ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को ये प्ले कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा एंड आपको इस प्ले का कंप्लीट नोट्स भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching this video and if you like this video please hit the like button and also subscribe to my youtube channel.